थो अप्लोड करते हैं तो आप इसमें डिस्क्रिप्सिन में लिखते हैं और टैक track पर लगातें उपने वीडियोः को दुक payoff एक लेकिन इसी में कि से एक पसमें पनाया था जिसमें मैंने बता है कि यूटूunden आपको आप खुद बताएगा कि आप अपने वीडियो के लिए टैग कैसे पता करेबड़ आज मैं आपको एक ऐसी चीज बताएarlah जिससे आप अपने वीडियो के लिए टैग और भी आसानी से पता कर सकते हैं यूँ कहें कि आप short cut तरीके से आप अपने वीडियो के लिए tag को पता कर सकते हैं तो कैसे वो पता कर सकते हैं सब मैं आपको वीडियो बताऊंगा तो वीडियो पर last तक ज़रूर बने रहेगा तो चलिए बिना किसी तरीके वीडियो को start करते हैं तो सबसे पहरे यहाँ पर आपको अपने वाlightate studio को open करने के बाहर यहां पर आपको कोई भी आपको एक पार्टीक्लियग ले लिएना है और वीडियो लेने के यहां पर करके यहां पर मैंने कॉपी कर लिया कॉपी करने के बाद आपको यहां पर सिंप्ली बैक आ जाना है इस तरीके से बैक आने के बाद यहां पर आपको अपने गूगल को ओपन करने के बाद यहां पर आपको लिखना है रैपीड टैग रैपीड टैग रैपीड टैग सबसे और निए कि यहां पे पर और यहां पर लिखा रहेगा इंटर्य नेक्सट यूटुब वीडियो तो यहां पर आपको वो जो चीज आपने कापी की है उसको पेच्छ करने के बार यहाँ पर सर्च वाले आइकन पर जाएगे तो यहां पर यहां पर आपको आप देशक्ते हैं यहां पर आप से अपका जो वीडियो से यूरेटेड यह सारे टेग आ चुक आप अ पर तरीका क्या है कि ये सब जो टैग है उसको आपको यहां से simply copy कर लेना यहां से copy कर लेंगे जो आपको टैग वो copy हो गया अब copy होने के बाद यहां पे आपको बैका जाना है आपको फिर से youtube उस्ट्पी में चले आना और यहां पर जाने के बाद BUT आपने जो सब्रेस्ट कर देना है इस तरीके से कुछ सब्सक्री यहां पर आप कउरक कर देदा हूँ आप देखलें YouTube new update 2030 फिर कॉमा फिर YouTube update 2030 कॉमा तो यहां पर इसको आपको कॉमा को हटा देना है इस तरीके से कॉमा को हटा देजे नहीं तो आपका जो वीडियो है उस पर कॉपी राइट आ जाएगा कॉमा अटाने के बाद यहां पर आपको simply enter कर देना है और इस तरीके से वो नीचे हो जाए जाएगा और इसमें से आपको simply यहां से कॉपी करके इस तरीके से आप आपने टेक्स्त में भी जाके यहां पे भी जाके उसको कॉपी कर सकते हैं टो इस तरीके से आंके दो काम हो जाएं disponpir एडि चलिए मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू सो मच